हलो दोस्तों गूड बॉर्णिंग स्वागा थिपाब फिर से आप सभी काया MZT Education में दोस्तों आज है 15 नवंबर और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 15 नवंबर 2023 के Most Important Current Affair के Questions के बारे में पूरी वीडियो ध्यांस देगेगा, पूरी वीडियो डिटेल में आपको समझाए गई है अगर वीडियो पसंद आए तो इसे Like और Share ज़रू करना चले शुरू करते हैं सबसे पहले कल के Revision से कल हम लोगों नहीं पढ़ा था 12 नवंबर को निमनिस से कौन सा दिवस मना जाता है तो दोस्तो विश्व निमोनिया दिवस भी 12 नवंबर को बना जाता है और लोग सेवा परसारण दिवस भी मिना जाता है इसके लावा आयोध्यत इपोट्सों में एक नया विशू रिकार्ड बना है 22 लाख से ज़्यादा द्विप जला करके एक नया विशू रिकार्ड बना है और गिनीज बुक आफ वर्ड रिकार्ड में इसका नाम दर्ज कर दिया गया है अभी हली में ग्रामेड विकास मंतराले के द्वारा लेंगिक हिंसा के खिलाफ राज्टी अभियान नई चेतना 2.0 सुरू किया गया है इसके अलावा कल हम लोगों ने पढ़ा था इसराइल फिलिस्तीन विवाद में भारत ने इसराइल के खिलाफ मददान किया है यूएन में समान नागरिक संहिता यानि की यूनिफॉर्म सेविल कोड जो है ये लाने वाला पहला राज्य बनने वाला है उत्रा खट पीम मोधी पराधारित एक गाना जो लांच किया गया था अबेंडेंस इन मिलेट्स इसको अभी ग्रैमी प्रोषकार के लिए ग्रैमी अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया है इसके अलामा विश्व पसु स्वास्त दिवस का तैतीस्वा सम्मेलन नई दिल्नी में आज़ित हुआ वार्सिक नौसिना सिक्षा सुसाइटी सम्मेलन ये पोरबंदर गुजरात में हुआ भारत सरकार ने मड़ेपुर राज के नौ मैतई चरमपंथी सम्मूहों और उनके सहयोगी संगिठनों पर प्रतिबंद लगा दिया है और विवादों में रही ब्रिटेन की ग्रह मंत्री स्वेला ब्रेवरमन को उनके पत्से हटा दिया गया है ये टॉप 10 करेंट अफेर के कुश्शन थे कल की वीडियो से जिनका आपने किया है क्वेक्ले रिवेजन वो भी सिर्फ एक मिनट में अब बात करेंगे हम लोग आज की करेंट अफेर की लेकिन उससे पहले में आपको बता दूँ एमजटी एप पर आपको इसकी PDF और डेटेल कोईज मिल जाएगी तो एमजटी एप Google Play Store से जाकर के इसे डाउनलोड कीजे यही पर हमारे सभी वीडियो कोर्स और सभी e-books भी आपको मिलेगी चले शुरू करते हैं आज की दिन के पहले कुश्शन से तो पहला कुशन है 14 नवंबर को निम्न में से किसकी जयनती पर बाल दिवस मनाया जाता है तो कल यानि 14 नवंबर को दोस्तो बाल दिवस था और बाल दिवस पर तेक वर्स पंडित जवाहरलाल नहरुजी की जयनती पर मनाया जाता है जो कि भारत के पहले प्रधान मंत्री थी, ये पहले प्रधान मंत्री भी थे और पहले विदेश मंत्री भी थे, मतलब Ministry of External Affairs भी ये देख रहे थे, तो इनहीं की जैनती के उसर पर मना जाता है बाल दिवस पूरे भारत में, अच्छा पंडी जवारला नहरूजी का जर्म जो ह ये 1889 में 14 नवंबर को इलहाबाद में हुआ था, इलहाबाद जिसका नाम अब प्रियागराज हो गया है, उतरप्रदेश में है, ठीक है, तो वहीं पर इनका जर्म हुआ था, पंडी जवारला नहरूजी की बारे में अगर थोड़ा सा हम लोग डिटेलिंग करें, तो ये रहे 1947 से लेकर 1914 तक, और यही समय इनका विदेश मंत्राले भी था, क्योंकि विदेश मंत्राले भी देख रहे थे ये, तो पहले विदेश मंत्री भी ये थे, इनकी समाधी अस्थल दोस्तों सांतिवन में है, सांतिवन नई दिल्ले में है, और इनके समाधी अस्थल को हम ल तरतने से सम्मानित किया गया अच्छा तीन ऐसे प्रधान मंत्री रहे जो अपने ही कारेकाल के दवरान भारत रतने से सम्मानित हुए एक तो जवहारलाल नहरू एक इनकी बीटिया इंद्रा गांधी और एक इनके बेटे राजी उगांधी ये तीनों ही जो हैं अपने ही प् पुस्तकों की अगर बात करें कि कौन-कौन से इन्होंने पुस्तक है लिखी है यह बहुत पुछा जाता है तो इन्होंने the discovery of India, glimpse of the world history, an autobiography towards freedom, actually यह पुस्तक an autobiography ही थी, इसको US में towards freedom के नाम से लांज क्या गया, letters from a father to his daughter, यह इन्होंने जेल में लिखा था, तो आपसे कई प्रकार से question पुछे जा सकते हैं कि जभारलाल नहरू जी ने कौन से पुस्तक जेल में लिखे थी, तो letters from a father to his daughter, इंदर गांदी जी को यह लिखे थे, तो यह पुस्तक यह जेल में लिखे थे, the discovery of India, बाकी सब पु आगे बढ़ते हैं, अब दिखते हैं कुछ और महापुरुसों की जेनती या पुनितिति पर कौन-कौन से दिवस मनाये जाते हैं, तो जैसे 12 जनवरी को राष्ट्य युवा दिवस मनाते हैं, हम लोग स्वामी विवेकानन जी की जेनती पर, 30 जनवरी को सहीद दिवस मनात पुर्प्रधानमंद्री राजियुगाजी की पुनिति थी पर आतंगबाद विरोधी दिवस और इनहीं की जैनती पर सध्धावना दिवस मनाया जाता है राष्टे खेल दिवस 29 अगस्त को मनाया जाता है मेजर ध्यांचन जी की जैनती पर इसकी अलामा पांच सितंबर को सिख्षक दिवस मनाते हैं डाक्टर स्वर्पली राधा कृष्णन जी की जैनती पर इन्जीनियस दिवस हम लोग 15 सितंबर को मनाते हैं भारत रत्न सरमोक्र रिघुणकम विसुक सरयय जी की जैनती पर 25 सितंबर को अंतियोदे दिवस मंडित दिन दयाल उपाध्या जी की जैनती पर और 2 अक्टूबर को अंतर रष्टे एकता दिवस मनाते हैं सरदार बल्लब भाही पतेल जीकी जैनती पर और 11 नॉबर को रष्टे सिक्षा दिवस मनाया जाता है मौलाना अबुल कलाम आजार जीकी जैनती चौदा नॉम्बर को बाल दिवस, पचीज दिसंबर को सुसासन दिवस यानि गूड गवर्नेंस डे, पूर प्रधान मंत्री अटल बियाई पारिच पेजी की जन्तिक पर, क्लियर, अगला, हाली में किस देश ने 14 घंटों में 800 भूकम के बाद आपात काल की घुशना की, तो आउंगा वर्ड मैप में भी आपको, यहाँ पर ना, 24 घंटों में आप सुचो 14 हसो बार भूकम के जटके महसूज किएगे, ऐसा कब होता है, ऐसा तब होता है, जब किसी एक पार्टिकुलर एरिया में बहुत बड़ा ज्वाला मुखी विस्पोर्ट होने वाला होता है, भ जैसे जवाला मुखी भूकम यह सब क्या है, और भूकम कैसे आता है, इसके पीछे कारण क्या है, इस पर मैंने भी रिक्संटली एक वीडियो दी थी, जब इंडिया में भूकम पाया था भी, तो आप उसे देख सकते हैं, पूरा डीटेल में उसमें बताया गया है, समझाय फिलाल यहां पर बात करें, तो 24 घंटे में 1400 भूकम पाया, और आइसलेंड ने इस पूरे के पूरे रिजन में अपने इमर्जेंसी की गोशना कर दी है, यहां पर एक फ्रगाडल्स फाल जौला मुखी है, उसके पास हजारों जटके दर्ज किये गए हैं, तो ऐसा कहा जा है कि इसमें फिर से इरप्शन हो सकता है, इस वैलकेन में, आइसलेंडिक मौसम कारियाले के अनुसार बहुत ही जल्दी यह होगा भी स्पूर्ट, फिलाल आइसलेंड दुनिया के सबसे सक्रिये भूकम पी है, जो यह तो आप बताओगे आइसलेंड अगर आप मैप में दे इसी पे थोड़ा सा एक दूकर आइसलेंड काफी बड़ा है, लेकिन बहुत ही तो बहुत ही संत, बहुत ही पीस्पूल यह है, आइसलेंड आपको पता होगा जभी विसोसांत यह सुजकांक आता है तो इसमें के टॉप पर इसलेंड ही रहता है, तो असलेंड जो है यहां पर पढ़ता है यहां पर Greenland आपको मिलेगा यहां पर Iceland मिलेगा इधर आपको यह British आइसलेंस मिल जाएगा Norway Sweden वगरा ठीक है तो Iceland यहां पर है वर्ड मैप में आगे बढ़ते हैं हाले में किस मंत्राले दौरा आइना डैसबोर्ड फार सिटीज पोर्टल लांच क्या क्या है तो अभी हाले में आवास और सहरी मामलों के मंत्राले के दौरा आइना डैसबोर्ड फार सिटीज नाम से पोर्टल लांच क्या क्या है यह जो आइना डैसबोर्ड होगा यह basically जितन भी जो सहरी रोग हैं उनके डाटा सब यहां पर इस्टोर रहेंगे पूरा डायस बोड रहेगा उसके मादन से बहुत सारी चीजे पता लगेंगी और कोई भी जो भी सहरी वेक्ति हो वो यहां पर अपना डाटा इंट्री कर सकता है अपनी सुछा से इसके अलावा इसमें जो अबन लोकल बॉडिज हैं वो इसमें जोइन हो सकते हैं आवास और सहरी मामलों की मंतरी की बात करें तो यह हैं हरदीप सिंग पुरी जी आयना डैसबूट इंपोर्टन्ट है याद रखना यह पोर्टल ऐसे ही कुछ और भी पोर्टल पिछले दुनों में भी चर्चिम रह अबना की हर स्टुडेंट की वन इंडिया वन स्टुडेंट अटिए बनेगी रिश में एक स्टुडेंट की आईडि होगी आधिर का एक नागरिकल्ट वैसे ही स्टूरेंट का होगा उसे अपार आइड रह जाइघा तो शिक्षामंतरालनी इसे लांज किया था सर्पंच समवाद एप ये असम के राजपाल ने लांच किया था समुद्र एप इनकोईस ने लांच किया था फ्लडवाच ये भारत सरकार ने लांच किया था और राजमार ग्यातरा एप जो है इसको National Highways Authority of India के दौरा लांच किया था वहीं मिर्त ब्रिक शाद दोलान एप असम के मुख्यमंतरी ने लांच किया था मोबाइल दोस्ट एप जम्मू कस्मीर में लांच किया गया और रिपोर्ट फिश डिसीज केंद्रिय मंतरी पर सुत्तम रुपाला ने लांच किया PCTS एप रायस्थान सरकार की है और UP AG पोर्टल किर्सी मंतरा ले दोरा लांच किया गया यह प्रमुक पोर्टल रहे चर्चे में यहां से कुश्चन्स बन सकते हैं इंपोर्टन्ट है इसको आप अच्छे से याद कर लीजिए यहां से कुश्चन्स किसी भी एप से किसी भी लाइन से बन सकता है अगला है किस राजी के 15 से अधिक उत्पादों को GI टैक दिया गया तो दोस्तो अभी उत्तरा खंड के 15 से जादा प्रोड़क्स को एक साथ GI टैक दिया गया है अब यह बहुत बड़ी बात है उन सभी 15 के नाम तो आप याद करना ही पाओगे याद करना भी नहीं है बस मोटा मोटा इक बार नजर में रखे रहो हो सकता है अगर पुछा जाओ किलिक कर जाओ तो आप बता ले जाओ तो पंदरा से अधिक उत्तपाद यानि प्रोड़क्स को GI टैक दिया गया है जियोग्राफिकल इंडिकेशन रिष्ट्री के दोरा इसमें चाय से लेकर कपड़ा दाल सभी प्रकार की उत्तपाद हैं लगबगलब जैसे अगर बात करें तो बेरी नाग चाय है बिच्छूबूटी फेब्रिक्स है उत्राखन मंडुआ है जंगोरा गहत उत्राखन लाल चावल उत्राखन काला भट माल टाफल उपास के दिनों के लिए चौलाई ये नाज इसके लिए बुरांस का रस पहाड़ी तूर का दाल बहुत सारे इससे प्रोड़क्ट्स हैं ठीक है तो टूटल 15 से अधिक उत्पात को ये जियाई टैग दिया गया है जियाई टैग आया है जियाई टैग मतलब जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग ये टैग दोस्तों सुरुआत कब किया गया था ये 1999 में इसके लिए एक बिल आया गया और वो बिल जो है ना 2003 में जियोग्राफिकल इंडिकेशन के लिए और 2004 में दार्जलिंग की चाय को सबसे पहली बार जिया टैग दिया गया था जियाई टैग यानि जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग अगर किसी प्रोड़क्ट की खैती बढ़ानी हो उसकी ब्राइनिक करनी हो global market मे लाना हो या फ उसकी मार्केटिंग अच्छी कासी हो जाती है तो उनका व्यापार बढ़ जाता है साथे साथ कहा का कौन सा चीज कौन सा प्रोड़क्ट स्पेसलाइजड है वो भी और ज्यादा पॉपलर हो जाता है आगे बढ़ते हैं पिछली दिनों में भी कुछ और जी आई टेक दिया गए तो उनको रिकॉल कर लेंगे याग चुरूपी यह और अंचा प्रदेश का है इसको जी आई टेक दिया गया जम्मू कस्मिर के अभी पस्मीना क्राफ्ट, भदरवार राजमा, राम्बन सुलाई स्वहद, राजवरी चिकरी वुट क्राफ्ट और मुस्क बुद्ची चावल को दिया गया इसके लाँ उत्तर प्रदेश के इटाजिले के धार जले सार रादु सिल्प को दिया गया यह कुछ और प्रोड़क्ट हैं जिनके अभी रिसेंटली दिये गए हैं जियाई टैक, जियाई टैक पर मैंने वैसे तो कई वीडियो दी हुई हैं, अभी रिसेंट में एक और वीडियो में दूँगा जिसमें पिछले दिनों में हाल फिलाल में जो चर्ची में रहते, उन बब्स और लख्ष मना यान है कि वह 5 परसेटंट, ग्रीन एनरजी का जूज का यूज करेंगी, वह 5 परसेटंट का अपने फ्यूल में एम जाठेज में यूज कर सके, तो यहाँ पर एसए पसिफिक एरलाइन्स ने यहाँ पर टारगेट रखा है, मेर क्वाँ चियूज कर लेंगे 2030 तक और आगे चल करके यह परसंटेज और भी बढ़ाया जाएगा क्योंकि पूरी दुनिया ग्रीन एनर्जी ग्रीन फ्यूल की तरफ बढ़ रहे हैं तो ऐसे में इन्होंने भी अपना एक टार्गेट रखा है इस पूरे एरलाइन का पूरा नाम अगर बात करें तो 3% का होता है यानि globally जितना भी carbon produce होता है उनमें से 3% तो विमान जो उड़ते हैं जो एरप्लेंस उड़ते हैं उनहीं की वज़ास से होता है 2016 में अंतराष्टी नागरिक उड़्यान संगठन ने 2019 ते carbon तथश्ट विकास का लक्ष रखा था 2050 तक net zero carbon उत्साजन का भी इन्होंने लक्ष निरधारित किया था कि सुद्ध सुन्य उत्साजन हो 2050 तक सभी देशस में लगे हुए हैं सब अपना अपना टार्गेट भी डिसाइज कर रहे हैं जैसे अगर मैं इंडिया की बात करूते हैं इंडिया ने 2070 तक का अपना लक्ष रखा है कि वह zero carbon emission वाला देश बन जाएगा इसके अलमा 2050 तक इंडिया ने forcefully कहा भी है कि जितने भी developing nations हैं वह 2050 तक अपना टार्गेट बनाएं कि वह उससे पहले-पहले zero carbon emission वाले देश बन जाए तो ये भी अभी news आई थी कुछ दिन पहले मैंने cover कर आया था तो आपको बताया था अच्छा एक और जरूरी सूचना देखो दिवाली discount जो चल रहा था काफी दिनों तक चला आज उसका अंतिम दिन है last day है आज तो आज अगर आप offer का फाइदा उठाना चाहते हो तो इसका फाइदा उठा सकते हो जितने भी video courses है अपने उन video courses पर आपको मिला है 70% का discount 70% का discount और इसके लिए coupon code use करना है आपको दिवाली 70 और जितने भी अपनी e-books आती है हर एक महिनी की हो या फिर कोई combo e-books हो उस पर आपको 50% का discount मिल रहा है और नाम मातिकी फीस पर आप उससे भी ले सकते हो उसके लिए coupon code use करना है आपको दिवाली 50 तो इससे आपको 70% का discount courses मिलेगा और 50% का discount e-books पर पिलेगा आज last day है पंदरा नौंबर को तो आप इसको इसका फायदा उठाए ये आपको कहां पर मिलेगा MZT app पर Google Play Store पर जाए MZT app आप डाउनलोड कीजिए वहां से वीडियो कोर्स सेक्षन में जाकर वीडियो कोर्स ले सकते हैं e-book सेक्षन में जाकर e-book के ले सकते हैं कोई भी अगर कर सकते हो अभी जादा दिन नहीं हुए हैं इसको शुरू हुए इसमें 15 महिनों की वैलिडिटी आपको मिलेगी 6 महिने में ये कुर्स कंप्लीट हो जाएगा 15 महिनों तक आप एक्सेस कर पाओगे इसमें 15 महिनों तक आपको e-book भी दी जा रहे होगे और सभी एक्जाम को स इसको आप जरूर जोइन कीजिए हाली में किसने MSME आर्थिक गतविधी सुचकांग संपूर्ण लांज किया तो अभी हाली में दोस्तों CDB ने सिर्भी यानि की Small Industries Development Bank of India इसने और जोकाटा ने इन दोनों ने मिल करके एक संपूर्ण नाम से प्लेटफार्म पेस किया है जो की MSME आर्थिक गतविधी सुचकांग है MSME बोले तो Micro, Small and Medium Enterprises तो जो छोटे लगू और इसमाल उद्दोग होते हैं उनकी आर्थिक गतविधिया जो Economic Activity होती है उसके लिए एक Index है संपूर्ण नाम से इसको इन दोनों ने मिल करके अभी लांच किया हुआ है यहाँ पर भी आप देख पाओगे Business Standard का आर्टिकल है सिर्भी लांच से संपूर्ण MSME Economic Activity Index with जोकाटा तो जोकाटा के साथ मिल करके सिर्भी ने लांच किया हु वो मन्च यह लोग तयार करेंगे MSME आर्थिक गतिविदी सुचका हूँ तो नाम होगा इसका संपूर्ण CDB के अगर Chairman और प्रबंद नेदेशा कि यानि की CMD की बात करें तो वो है सुब्रामन्यम रमन और अगर जोकाटा के MD और CEO की बात करें तो परसान मुड्डू है CDB की अस्थापना हुई थी दोस्तो 1990 में और अपने यहीं लखनो में इसका Headquarter है क्लियर है हाली में मुख्यमंतरी योगी आदितनाथ जी ने दिपोट्सो में घरों से दिये जलाने के लिए कौनसा आप लांच किया तो UP के CM योगी आदितनाथ जी ने अभी हली में दिपोट्सो में घर से भी online दिप जलाने के लिए एक आप लांच किया है जिसका नाम है Holy एयोध्या अयाब यहां किया तो है इसे लांज किया गया है ओली एहां पर आप एक्ष一次 बी वीडियो में मैंने बिलो बनमने कवर किषया है कि एक नशम में गिनीज Book of Word रिकार्ड में ये नाम सामिल हो गया है ये रिकार्ड सिर्फ और सिर्फ वहाँ पर द्वीब जलाने से ही जाकर की जलाने से नहीं बना बहुत सारे लोग online भी द्वीब जलाए और online इसी app के थुरू भी द्वीब जलाए इसका process क्या था क्या यहीं पर अपनी mobile में जला लेने था नहीं इसमें क्या था कि लोग अपने अपने स्विक्षा अंसार अपने अपनी छमता अंसार द्वीब दान करते हैं जैसे एक दीए के लिए 101 रुपे खर्श किये 11 दिये जलाने है जिनको वो 200 क्यों रुपे दिये 21 द्वीब के लिए 501 के लिए 1100 रुपे तो ऐसे ऐसे online जो हैं दीब जलान के लिए लोग दान किये अब क्या हुआ अब वहाँ पर वहाँ पर management के द्वारा या फिर इस app को जो control करते हूं उनके द्वारा पर पर दीब जलाए गए इनके नाम से ठीक है और उसके बाद उसके बाद उस व्यक्ति के पते पर दिया और सर पाएं तो अगली बार से कर सकते हो या आप अपने घर बैठे ही दीब दान कर सकते हो दीब जला सकते हो तो घरों से दिये जलाने के लिए ये शुरू किया गया है ठीक है तो करना कुछ नहीं बस online ये payment करना है उसके बाद आपके घर पर दिया और सरजुका जल भी कुछ द वाच को 149 मिलियन डॉलर में खरीदा गया है 149 मिलियन डॉलर अब देखो पाबलो पिकासो तो ये तो बहुत बड़े ये प्रेंटर थे मतलब कि आर्टिस्ट थे और ये आप चेहरा पहचानते भी होगे साथ पाबलो पिकासो इस्पैनिस ये आर्टिस्ट थे बहुत ही फ जैसे कि मैंने आपको बताया कि सबको पैंटिंस की समझ नहीं होती उतनी अच्छी जैसे कि मुझे भी नहीं है मुझे नहीं समझ में आ रहा है इसके लिए 149 मिलियन डॉलर क्यों दिया गया कौन दिया फिलहाल ये विमेन विदेवाच है वाच आपको यहाँ पर दिख रह वो 189.3 मिलियन डॉलर में पिकी थी वो भी पाबलो पिकासो की थी तो फिलहाल ये विमेन विदेवाच पेंटिंग में भी बेची गई है कहां पर नियुयार्क में ये कहां के थे ये इस्पैनिस थे इस्पैन के थे ठीक है आगे अगला कुश्चन हाले में प्रदोग की छ अचीमालगा वाड़ ये कृस्त गूपाल क्रिश्चन ये इंफोसके इंफोसिस तो आप जानते हो ना न अराक मूर्ती के नाम से अज तक जानते थे इनफोसिस के को फाउंडर है इनके शाहत मिलकर की न यरायन मूर्ती ने इसके स्थापना की थी तो इनफोस्ne की सा संथा आपक है और इनको IET India lifetime achievement award से सम्मानित किया गया है अभी IET India awards का तीसरा संस्क्रण आईजयुत किया गया और इसमें है सम्मानित किया गया IET बुले तो Institute of Engineering and Technology तो Infosys के फाउंडर है इनफोसिस के बारे में बात कर लेते हैं इसके जो दूसरे फाउंडर है जो में फाउंडर हो है नारायन मूर्ती और नारायन मूर्ती जी का अभी वयान भी चर्चे में रहा था जब उन्होंने 70 घंटे काम करने की बात कही थी तो इ आली में कहां पर 42 अंतराष्टय व्यापार मेला शरू हुआ तो अभी हाली में नई दिली में दोस्तों 42 अंतराषटय व्यापार मेला आयोजित किया गया है एक चीज और इस बार पार्टनर एस्टेट और फोकस एस्टेट का नाम याद रखना पार्टनर स्टेट है बिहार और केरला, फोकस्ट स्टेट में देली, जम्मू कस्मीर, जहारखन, महारास्टा और उत्तर प्रदेश को सामिल किया गया है, तो बिसिकली सारी सीज़े मैंने यहाँ पर भी लिख दी हुई है, आप इसको देख सकते हो, तो इंडिया इंटरनेशनल ट्रेट फेयर यानि आई-ाई-टी-फ की दोरह आयुजित किया जा रहा है, विश्ट व्यापार मिला या कहें, अंतर अश्टे व्यापार मिला, 42 वां इसका संस्करण है, 13 देशों के साथ 25 राजे समेत, देश-विदेश के 35 से ज़्यादा इसमें पर्टिस्मेंट हिस्सा लेंगे, तो ये तो थे दूस्तों आज के दिन के टॉप 10 करेंट अफेयर के कुश्चन्स, आई-होब आपको वीरो पसंदा ही होगी, अगर आप किसी भी गवर्मेंट एक्जाम के तरह कर रहे हो, तो ये सारे के सारे कुश्चन्स इंपोर्टन्ट है, आपके आनवाले सभी एक्जाम्स के लिए, तो आप लोग आई-होब दिवाली की चुटियां वगरा मना करके वापिस से आ गए होगे, फिर से जुट जाएए, उसी जोस और जुनून के साथ दोबारा से, क्योंकि एक्जाम्स वगरे आपके बहुत ज़्यादा करीब आ चुके हैं, और अगर जिनको जिनको कोई भी कोर्स या e-book लेना है, वो इस दिवाली धमाका ओफर का फाइदा उठाईए, एमजेटी एप पर जाकर के, गूगल प्ले स्टोर से एमजेटी एप डाउनलोड कीजिए, हमारे e-books भी आती हैं, आप e-books भी ले सकते हैं, करेंट अफेर की e-book है, और यह इसमें हिंदी और इंग्लिज दोन लेंग्विज में अलग लगाती है, तो आप किसी भी लेंग्विज में जाकर किसे ले सकते हैं, पिछले तीन साल की कोई से भी महीने की e-book ले सकते हो, कॉमबो e-books भी अवाइल वेल हैं, जैसे जनवरी से सितंबर की अभी आई थी, तो उसको भी आप ले सकते हो, नो महीने की e-book, चलिए तो वर्टसेट चैनल को भी जॉइन कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टेलिग्राम गुरूप को भी जॉइन कीजिए, पीडियो अगरा के लिए, लाज्ट दे के कुश्चन का अंसर देख लेते हैं, कल हम लोग ने पूछा था, की सोतन्द भारत के पहले सिक्षा मंदरी कोन थे, तो वो थे मौलाना अबुल कलाम आजाद, दूसरा कुश्चन था, कि इन दो देशों की बीच सैने भ्यास संप्रीत का यजुन किया जाता है, तो एक संप्रीत जो होता है भारत और बांगलादेस के बीच में होता है, तो यह अप्सन यहाँ पर आपका करेक्ट रहेगा, और आज आपको क्या बताना है, आज आपके लिए कुश्चन है, प्रसिद्दे दीपोट्सों जो है, जो जो एक धैड़ीपोट्सों है, उसे कब सुरूख किया गया था, यानि उसके सुरुवात कब होई थी, दूसरा कुश्चन, वेटेर्ण के प्रधान मंतरी रेशी सुनक ने, किसे अपना नया ग्रेह मंतरी बनाया है, और इन्होंने एक विदेश मंतरी बनाया है, तो आप विदेश मंतरी का भी नाम बता दीजिएगा, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तब वीडियो देखने के लिए, आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, MZT app इंस्टाल केजिए, वहीं पर आपको साइज चीज़े मिलेंगी, मैं मिलूँगा आपको कल की वीडियो में, तो तकिन वसकार जहिए, वन्दे मातरम,